दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन KhabarDinBhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। 100 करोड़ वसूली से जुड़े आईपीएस परमबीर सिंह मामले में आज बॉम्बे हाई कोर्ट ने गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ CBI जांच के आदेश दे दिए हैं। कोर्ट ने 15 दिन के भीतर जांच रिपोर्ट सौंपने को भी कहा है। परमबीर सिंह ने अनिल देशमुख के खिलाफ 100 करोड़ रुपए की वसूली के आरोप लगाते हुए हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। इसके साथ ही जयश्री पाटिल ने भी याचिका दाखिल की थी, जिस पर फैसला सुनाते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट ने आज कहा कि परमबीर सिंह के आरोप गंभीर हैं, इसलिए सच सामने आना चाहिए। आज न्यायालय के आदेश के बाद बीजेपी सरकार के खिलाफ और भी आक्रामक हो गई है। बॉम्बे हाईकोर्ट के आदेश के बाद महाराष्ट्र की राजनीति भी गर्मा गई है। पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने महाविकास आघाड़ी सरकार पर हमला तेज करते हुए गृह मंत्री अनिल देशमुख के इस्तीफे की मांग की। फडणवीस ने कहा कि परमबीर सिंह सचिन वाजे प्रकरण के खुलासे के बाद उद्धव सरकार की कलई खुल गई है और राज्य सरकार ने अपना विश्वास खो दिया है, इसलिए उच्च न्यायालय के आदेश के बाद गृह मंत्री को तत्काल इस्तीफा दे देना चाहिए। बता दें कि परमबीर सिंह ने गृह मंत्री अनिल देशमुख पर वसूली का आरोप लगाते हुए कोर्ट में याचिका दाखिल किया था। परमबीर सिंह की चिट्ठी से फटे बम ने आज गृह मंत्री की बलि ले ली। बॉम्बे हाईकोर्ट द्वारा CBI जांच के आदेश के बाद आखिर गृह मंत्री अनिल देशमुख ने आज मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को अपना इस्तीफा सौंप दिया। बीजेपी लगातार देशमुख के इस्तीफे की मांग कर रही थी। देर दोपहर महाराष्ट्र में मचे राजनीतिक घमासान के बाद अंततः राष्ट्रवादी कांग्रेस के मुखिया शरद पवार के संकेत पर अनिल देशमुख को अपना त्यागपत्र देना पड़ा है। बता दें कि परमबीर सिंह के चिट्ठी के बाद अनिल देशमुख लगातार आरोपों में घिरते जा रहे थे। आज उन्होंने साफ किया कि मैं मुक्त होना चाहता हूं, इसलिए इस्तीफा दिया है। छत्तीसगढ़ के बीजापुर में नक्सली हमले में शहीद हुए सीआरपीएफ जवानों का शव आज राजधानी लाया गया। इस अवसर पर गृहमंत्री अमित शाह खासतौर पर मौजूद थे। उन्होंने शहीद जवानों का अंतिम दर्शन करने के बाद राज्य के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल एवं उच्च अधिकारियों से चर्चा की। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री ने यहाँ उच्च अधिकारियों से गायब जवानों का पता लगाने के साथ ही नक्सलियों के खिलाफ बड़ा अभियान चलाने का निर्देश दिया है। वहीं नक्सलियों ने गायब जवानों को छोड़ने के बदले फोन पर जानकारी भेजी है कि उन्हें सैनिकों की बॉडी नहीं, जान चाहिए। विवादित राफेल डील को लेकर भ्रष्टाचार का नया जिन्न एक बार फिर बाहर आ गया है। फ्रांस की एक वेबसाइट ने दावा किया है कि राफेल की निर्माता कंपनी दसाल्ट को भारत में एक बिचौलिए को करीब आठ करोड़ बासठ लाख रुपए बतौर गिफ्ट देने पड़े थे। राफेल पेपर नाम से प्रकाशित रिपोर्ट के मुताबिक इन पैसों को लेकर कंपनी की तरफ से फ्रेंच एंटी करप्शन अधिकारियों को कोई सही जवाब नहीं दिया गया। यही नहीं, कंपनी का मालिक पहले अगस्ता वेस्टलैंड घोटाले के केस में जेल जा चुका है। दरअसल राफेल केस को लेकर नई रिपोर्ट ऐसे समय में आई है जब भारत के बंगाल, केरला, असम समेत 5 राज्यों में चुनाव चल रहे हैं। जाहिर है यह मामला चुनाव में गर्मा सकता है।
दिल्ली के नेशनल मीडिया सेंटर के पास आज संदिग्ध वस्तु मिलने के बाद हड़कंप मच गई। सूचना मिलने के बाद दिल्ली पुलिस डॉग स्क्वाड और बम निरोधी दस्ते के साथ घटनास्थल पर पहुंची और मामले की जांच में जुट गई है। हालांकि अभी तक संदिग्ध वस्तु का पता नहीं चल पाया है। मीडिया सेंटर के पास संदिग्ध वस्तु रखने के पीछे पैनिक क्रिएट करने की साजिश मानी जा रही है। नेशनल मीडिया सेंटर में देश के तमाम बड़े मीडिया संस्थानों के कार्यालय हैं। महाराष्ट्र में ताजा घटनाक्रम में अनिल देशमुख के इस्तीफे के बाद दिलीप वलसे पाटिल को नया गृहमंत्री बनाने की तैयारी है। दिलीप वलसे पाटिल वर्तमान में एक्साइज और लेबर मिनिस्टर हैं। बता दें कि दिलीप वलसे पाटिल 30 सालों से विधायक हैं और वित्त और ऊर्जा मंत्री समेत कई महत्वपूर्ण मंत्रालयों की जिम्मेदारी भी संभाल चुके हैं। फिलहाल पाटिल पर गृह मंत्रालय की दागदार हुई छवि को स्वच्छ करने की जिम्मेदारी होगी, जो सचिन वाजे और देशमुख के कारण मलिन हुई है। महाराष्ट्र सरकार ने बढ़ते कोरोना को रोकने के लिए आज 5 अप्रैल की रात साढ़े आठ बजे से 30 अप्रैल तक लाकडाऊन लगाने का फैसला किया है। यह संपूर्ण लाकडाऊन नहीं होगा, बल्कि ठोस पाबंदी होगी, जिसके तहत दिन में जमावबंदी लागू होगी और रात को नाइट कर्फ्यू चलेगा। वहीं शनिवार और रविवार को दो दिन संपूर्ण लाकडाऊन रहेगा। इस दौरान खेती के काम, सरकारी और प्राइवेट परिवहन चालू रहेंगे, लेकिन प्राइवेट कार्यालय, होटल, सिनेमाघर और भीड़ वाले स्थल पूरी तरह से बंद रहेंगे। मुख्यमंत्री ने नागरिकों से इस लाकडाऊन का समर्थन करने की अपील की है। मशहूर फिल्म अभिनेता कमल हासन ने आज बड़ा बयान दिया है। राजनीति में नई पारी खेल रहे कमल हासन ने कहा कि अगर सिनेमा उनके राजनीतिक करियर में रोड़ा बना तो वे फिल्में करना छोड़ देंगे, क्योंकि उनका राजनीति में आने का फैसला लोगों की सेवा के लिए है। बकौल कमल हासन, चुनाव में उतरे कई कैंडिडेट कह रहे हैं कि मैं राजनीति से गायब हो जाऊंगा और फिर से सिनेमा में लौटूंगा। उन्होंने कहा कि इसका फैसला तो जनता करेगी, देखते हैं कि कौन गायब होता है। बेलगाम होते कोरोना संक्रमण के कारण मुंबई के साथ ही उपनगर नवी मुंबई, पुणे और थाने में लाकडाऊन की पाबंदियां आज रात साढ़े आठ बजे के बाद लागू हो जाएंगी। ब्रेक द चेन अभियान के तहत जेंट्स सैलून, स्पा और रेस्टोरेंट, बार और पब पूरी तरह से बंद रहेंगे। डिपार्टमेंटल स्टोर्स और शॉपिंग मॉल पर भी पाबंदी रहेगी। हालांकि फूड डिलीवरी की छूट होगी और होटलों से अटैच लॉजिंग खुले रहेंगे। नवी मुंबई महानगर पालिका ने कोरोना सुरक्षा निर्देशों का उल्लंघन करने वाले तुर्भे सेक्टर 23 के रसना बार को सात दिनों के लिए सील कर दिया है। रसना बार रात आठ बजे के बाद भी चालू था। इसके साथ ही बेलापुर सेक्टर 15 के डीमार्ट के खिलाफ भी दंडात्मक कार्रवाई की गई है। मनपा के विजिलेंस दस्ते ने डीमार्ट से पचास हजार की पेनाल्टी भी वसूल की है। दरअसल मनपा आयुक्त अभिजीत बांगर के नेतृत्व में नवी मुंबई में कुल 31 विजिलेंस टीमें बनाई गई हैं, जो लाकडाऊन नियमों का उल्लंघन करने वालों की निगरानी और नियम भंग करने पर कार्रवाई में जुटी हुई है। आज के बुलेटिन KhabarDinBhar में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, लेकिन बाकी खबरों के लिए देखते रहिए खबरों का नया अड्डा TV1 India.
Latest updates और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।